शाजां से किसी ने पूछा कि शाजां के इंजिनियर्स ने उनसे पूछा कि आप ताज महल में क्या खासियत चाहते हैं शाजां ने का कि ताज महल जब कोई देख कर लोटे तो ताज महल उसके दिल में जाना चाहिए तो इंजिनियर ने का हो जाएगा मुस्लिम इंजिनियर थे हैं मैं आपकी इंजिनियरिंग के बारे में बता रहा हूँ और मैं साथ में पावर पॉइंट लाया हूँ यह दिखाने के लिए अगर इजाज़त होगी इसके बाद तो मैं दिखा दूँगा का ताजमहल देखने वाला दिल में ताजमहल ले जाए पता है आर्किटेक्ट्स ने क्या किया एक ऐसी खिरकी बनाई एक ऐसी खिरकी मान लिजें यहां मैं खिरकी बना दूँ और मैं पीछे चला जाओ तो उस खिरकी में से जितना दूर जाऊंगा क्लास छोटी होती चली जाएगी खिड़की के जितना करीब होँगा क्लास बड़ी होती चली जाएगी आपको पता है मुसलमान इंजिनियरों ने एक ऐसी खिड़की बनाई है ताजमहल पर जिसपर अभी मैं आपको दिखाऊँगा नजदीक जाने पर ताज महल छोटा हो जाता है और ताज महल से हम जितना दूर जाते हैं ताज महल बड़ा और बड़ा और बड़ा हो जाता है दुनिया में आज तक जिस भी बिल्डिंग के हम करीब होते हैं वो बिल्डिंग क्या होती है बड़ी हो जाती है पर ताज महल की खिड़कियां ऐसे हैं उसके गेट की, जब हम उस गेट के करीब होते हैं, तो ताजमेहल छोटा हो जाता है। जब हम दूर जाते हैं, तो ताजमेहल बड़ा हो जाता है। शाहजा के इंजिनियर्स ने उसे बताया आज की आखरी बात, शाहजा के इंजिनियर्स ने उसे बताया कि इंसान की आखो की बनावट ऐसे है कि उसे कोई भी सीधी चीज टेड़ी दिखती है अगर वो किसी बड़ी चीज के पास रखी हो, शाहजा ने का नहीं मुझे अपनी गुंबर तेड़ी नहीं चाहिए, उसे सीधा रखो, का नहीं सर हमारा फॉल्ट नहीं है, इंसान की आँखों की बनावट गोल है, तो किसी बड़ी चीज के सामने जब मिनार रखते हैं, तो वो तेड़ा दिखाई देती हैं, इस तेड़ा बनाने का एक सबसे बड़ा फाइदा क्या हुआ पता है, जब भुकम पाता है, तो चारो मिनारें गुंबद से अलग दूसरी दूसरी दिशा में गरती हैं, अगर वो सीधा बनाते हैं, तो क्या पता एक हाद ताजमहल पी गर जाती, पर चार टेड़ी मिनारें, जब हम देखते हैं, वो तेड़ी हैं, पर जब हम देखते हैं, तो वो सीधा दिखाई देती हैं, और इसका फाइदा है, जब भुकम पाता है, तो वो मिनारे ताजमहल से पूर, गुम्बद को बीना नुकसान गिराए दिखती हैं, मैं आपको वो चीज दिखा कर आपसे विदा लेना चाहता हूँ, और इस वादे के साथ, कि आज से आप जो भी पढ़ेंगे वो रिसर्च एंड एजुकेशन के साथ पढ़ेंगे, क्या आप मुझसे ये वादा करत है, मैं आपको दिखाता हूँ, आप देखिए, अब मैं आपको, now can you please concentrate here, I would just like to show you some very beautiful thing, ये ताज महल हम सबने देखा हुआ है, मैं आपको एक बहुत प्यारी चीज दिखाता हूँ, कि हम किसी जमाने में कितने बड़े इंजिनियर हुआ करते थे, और आज तक उस इंजिनि का गेट है, उस गेट में ऐसे दर्वाजे और ऐसी खिरकियां ये medieval ages में बनाई गई थी, कि जब हम building के करीब जाते हैं, तो building को बड़ा होना चाहिए, वो छोटी हो जाती है, और जब हम building से दूर जाते हैं, तो building बड़ी और बड़ी और बड़ी होने लगती है, जबकि दर्वाजा है, इस दर्वाजे के अंदर से अब वो camera नस्दीक ले जाएंगे, जितना camera करीब जाएगा उतना ताज महल छोटा होता चला जाएगा, देखें, ये छोटा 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 और पूरा का पूरा खिरकी में आ गया, जबकि होना ये चाहिए कि ताज महल और होता चला जाएगा, क्या आप देखते हैं, देख सकते हैं, ये क्या engineering है, जितना हम उससे दूर जा रहे हैं, उतना ताज महल बड़ा होता जा रहा है, और जितना हम उसके करीब जाएगे, वो छोटा होता है, अब मैं आपको जो सवेरे से request कर रहा हूँ ना, कि आपको research and development वाली पढ़ाई करनी है, let me speak, let me speak for five minutes, just let me speak for five minutes, just let me speak for five minutes, just let me speak for five minutes, you concentrate, जो मैं सवेरे से कह रहा हूँ ना, कि आपको पढ़ना चाहिए, पढ़ना चाहिए, खूब अच्छी research करनी चाहिए, अब मैं उसका दूसरा नमूना दिखाता हूँ, जब भी किसी बड़ी चीज के सामने मिनारे ट रखे जाते हैं, तो हमारे आखों की बनावट गोल है, वो टेढ़ा दिखाई देते हैं, तो ताज महल के इंजिनियरों ने मिनारे बनाई ही टेढ़ी थी, ताकि वो हमें सीधा दिखाई दे, ताकि वो हमें सीधा दिखाई दे, आप इसका एक advantage देखना और source बहुत authenticate है, ये National Geographic Channel की documentary है, मतलब ये ऐसा नहीं है, कुछ की हमने बनाया हुआ, ये National Geographic की research है, on Mughal Islamic Engineers, आप देखिए आप यहां क्या होता है, अगर आप किसी मिनार को सीधा बनाएंगे, तो optical illusions की वज़ा से वो टेड़ी दिखेगी, ये देख रहे हैं आप, लेकिन उन्होंने इसे बनाया ही टेड़ा है, इस वज़ा से optical illusions की वज़ा से ये हमें सीधी दिखाई देथी, और जब भुकम पाता है, तो ये चारो ताज महल से अलग दिशा में गिरती है, और ताज महल को इससे कोई नुकसार नहीं पहुचता, क्या आप देख सकते हैं हम किस पाए कि इंजिनियर हुआ करते थे, मैं आपको एक और चीज दिखाए,